नमस्कार विद्यार्थियों, आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज हम हिंदी विषय के अंतर्गत व्याकरण का विषय पत्र करेंगे। आप सभी जानते हैं कि पहले समय में जो लोग हमारे सगे संबंधी, हमारे मित्र इत्यादि जो हमसे बहुत दूर रहते थे तो उनकी कुशलता जानने के लिए और अपने कुशल समाचार देने के लिए पत्र का प्रयोग किया जाता था। उस समय आधुनिक साधन उपलब्ध नहीं थे, जो हमारे पास आज साधन उपलब्ध हैं, जैसे telephone, mobile phone, email, fax, ये सब साधन उस समय उपलब्ध नहीं थे। पहले समय एक स्थान से दूसरे स्थान तक संदेश भेजने के लिए एकमात्र साधन था, वो क्या था? पत्र। इसके लिए भारत सरकार ने डाक विभाग का गठन किया था, जिसका मुख्य कार्य पत्र को निश्चित स्थान तक पहुंचाना होता था और इसके बदले में आपको टिकट के रूप में शुल्क देना होता था। तो ये तो थी पत्र से संबंधित कुछ जानकारियाँ। चूँकि आपके पाठ्यक्रम में पत्र लेखन एक महत्वपूर्ण भाग है और परीक्षा की दृष्टि से हमें इसके बारे में कुछ ऐसी बातें भी जानना आवश्यक है जो हमारे पत्र लेखन में सहायक होती हैं। वो हैं पत्र लेखन से संबंधित कुछ युक्तियाँ। जैसे कि सबसे पहले है वार्तालाप। पत्र लिखते समय आपको यह ध्यान रखना है कि जो पत्र आप लिख रहे हैं, पढ़ने वाले व्यक्ति को पत्र कितना समझ में आएगा, क्योंकि जब आप कोई पत्र, आपका कोई पत्र जब पढ़ता है तो उस समय आप वहाँ नहीं होते हैं। आपका पत्र लेखन ऐसा हो कि आप उसके सामने नहीं होते हुए भी उसको अनुभव दिलाते हैं कि आप उसके पास ही हैं। दूसरा है सरलता, यानी हमें जो पत्र हम लिख रहे हैं वो सरल भाषा का उपयोग करना चाहिए और कठिन शब्दों के प्रयोग से हमें बचना चाहिए, ताकि आपका यानी जो पढ़ने, जो आपने पत्र लिखा है और जिससे, जिस पत्र को दूसरा व्यक्ति पढ़ रहा है यानी वो पाठक, वो पत्र उसके लिए उबाऊ या निरर्थक ना लगे। तीसरा क्या है? निश्चयात्मकता, यानी आपके द्वारा लिखे गए पत्र में निश्चयात्मकता होनी चाहिए। यदि पाठक यानी जो पढ़ने वाला है, पाठक को पत्र पढ़ने के बाद कोई शंका या दुविधा की स्थिति बनी रहती है तो पत्र लिखने का सारा उद्देश्य ही खत्म हो जाता है। अब अगली बात क्या आती है? संक्षिप्तता। क्योंकि आप जानते हैं हमारे पाठ्यक्रम में जो भी हम उत्तर लिखते हैं उसकी एक शब्द सीमा होती है, तो हमें संक्षिप्तता का भी विशेष तौर पे ध्यान रखना है। संक्षिप्तता से अपनी पूरी बात लिखना ही अच्छा पत्र लेखन माना जाता है।
वार्ता एवं संदेश का प्रयोग पत्र के अनुरूप ही करना चाहिए। एक बात को कई बार लिखना पत्र लेखन के लिए अच्छा नहीं माना जाता कि आप एक ही बात को बार बार लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, वो पढ़ने में उबाऊ भी होता है और पढ़ने वाले का उसमें कोई रुचि भी नहीं होती है। फिर अगला क्या आता है हमारा व्याकरण, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब व्याकरण की दृष्टि से पत्र लेखन एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। अगर आप व्याकरण में गलती करेंगे तो आपके द्वारा लिखे गए पत्र को अच्छा नहीं माना जा सकता। तो पत्र लिखते समय वाक्यों के व्याकरण पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। तो चलिए अब हम पत्र लेखन के जो प्रकार हैं उसके बारे में भी जान लें। यह भी तय करना आवश्यक है कि यह पत्र आप अपने किसी मित्र या सहयोगी को लिख रहे हैं या किसी कार्यालय से संपर्क स्थापित करने के लिए लिख रहे हैं। मतलब आपका ये उद्देश्य बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए। इस आधार पर हम पत्रों को दो वर्गों में विभाजित करते हैं, जो कि पत्र के प्रकार माने जाते हैं, औपचार, अनौपचारिक और औपचारिक। अब मैं आपको बता दूं अनौपचारिक पत्र किसे कहते हैं। अनौपचारिक पत्र लिखने के समय हमें कुछ बातों को विशेष रूप से ध्यान में रखना है, जैसे कि उनसे यानी आपका निजी परिचय है और उनसे व्यक्तिगत संबंध भी है। इस तरह के पत्र लेखन में व्यक्तिगत सुख दुख का ब्यौरा व विवरण के साथ व्यक्तिगत संबंध का उल्लेख किया जाता है, यानी इसमें कोई औपचारिकता नहीं होती। और अपने परिवार के लोग, मित्र, निकट संबंधी को इस प्रकार के पत्र लिखे जाते हैं। जैसे कि आप अपने पिता के नाम पत्र लिखते हैं, मित्र के नाम पत्र लिखते हैं, तो इस प्रकार के पत्र जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, अनौपचारिक पत्र। पत्र का दूसरा प्रकार है औपचारिक पत्र। हिंदी औपचारिक पत्र लेखन में ध्यान रखें कि जिसको आप पत्र लिख रहे हैं उनसे आपका कोई निजी परिचय नहीं है, क्योंकि ये पत्र कैसे हैं, बहुत ही सुलझे हुए होते हैं और इसमें आपको गागर में सागर भरना है, यानी अपनी बात को उतना ही लिखना है जितना ज़रूरी है। यदि आपका व्यक्तिगत लगाव या परिचय भी हो तो लेखन में वह व्यक्त नहीं होना चाहिए। औपचारिक पत्र लेखन में मुख्यतः संदेश, सूचना एवं तथ्यों का ही अधिक महत्व दिया जाता है, मतलब इन्हीं बातों को अधिक महत्व दिया जाता है। औपचारिक स्मृति, अशासकीय धृत पत्र, यानी इस प्रकार के जो पत्र संस्था के अधिकारी एवं कार्यालय के अधिकारियों को लिखा जाता है। जैसे कि आप अपने विद्यालय में प्रधानाचार्य को लिखते हैं, उन्हें संबोधित करते हुए अपनी कक्षा अध्यापिका को लिखते हैं, तो इस प्रकार के पत्र क्या कहलाते हैं, औपचारिक पत्र कहलाते हैं।
तो चलिए, औपचारिक पत्र लेखन का एक नमूना मैं आपको बता रही हूँ, साथ ही साथ उसमें जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसकी ओर भी आपका ध्यान केंद्रित कराती हूँ। औपचारिक पत्र लेखन में आवेदन, प्रार्थना पत्र, नौकरी के लिए आवेदन पत्र, सरकारी अर्ध सरकारी संस्थाओं के लिए आवेदन पत्र और संपादक के नाम आवेदन पत्र शामिल होते हैं। इन सभी प्रकार के पत्र को कैसे लिखा जाए, इसको मैं उदाहरण के द्वारा आपको समझाती हूँ। पत्र लेखन प्रारूप पर आपको ध्यान देना होगा कि पत्र लेखन के समय हमें कौन-कौन सी बातें महत्वपूर्ण हैं। जैसे कि शीर्ष भाग में यानी सबसे ऊपर पत्र प्रेषक का नाम बाईं ओर लिखा जाता है तथा पत्र प्रेषक का नाम के नीचे स्वनिर्देशी के बाद लिखते हैं। मध्य यानी बीच में संदेश का विवरण यानी उसकी जो पूरी डिटेल्स होती है वो आप लिखेंगे और अंतिम भाग में आभार सूचक वाक्य जैसे धन्यवाद, आज्ञाकारी, इस प्रकार के या भवदीय, इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया। मैंने आपके लिए एक उदाहरण के रूप में एक औपचारिक पत्र लिखा है जो कि एक पोस्ट मास्टर के नाम ही औपचारिक पत्र है, जिसमें कि आपको बताया गया है बच्चों कि जो अनौपचारिक पत्र होते हैं उसमें अपने परीक्षा भवन, दिल्ली, दिनांक इस तरीके से प्रारंभ करना होता है और उसके बाद जिसको भी आप संबोधित करना चाहें, चाहे प्रिय मित्र हो, प्रिय अनुज हो। अब मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि आप परीक्षा की दृष्टि से अगर औपचारिक पत्र में भी सबसे सर्वप्रथम अगर आप ये लिख देते हैं परीक्षा भवन, नई दिल्ली, दिनांक, तो ये गलत नहीं होता। उसके बाद आप अगर आपको पता दिया गया है तो उसके आधार पर पत्र लिखेंगे और जैसे कि आपको बताया है कि डाकपाल महोदय को लिखना है तो आप उन्हें संबोधित करेंगे, जैसे डाकपाल महोदय, संसद मार्ग, नई दिल्ली। और उसके बाद चूँकि ये आपका औपचारिक पत्र है तो इसमें विषय लिखना अनिवार्य हो जाता है। अब ये जो पत्र है वो रजिस्ट्री प्राप्त ना होने की शिकायत करने हेतु तो पत्र लिखा गया है, जिसमें मैं आपको संक्षिप्त में बता दूँ कि ये पत्र जो है एक निवेदन पत्र है, जिसमें जो डाक डाकघर की ओर उनका ध्यान आकर्षित कराने के लिए यानी डाकपाल महोदय का ध्यान आकर्षित कराने के लिए पत्र लिखा गया है, जिसमें जो लिखने वाले हैं वो बता रहे हैं कि 20 अप्रैल 2020 को उन्होंने अपने पिता के नाम एक रजिस्ट्री के द्वारा पत्र भेजा था, किंतु एक महीने के बाद भी वो उन्हें प्राप्त नहीं हो पाया है। इसी तरह वो बताते हैं कि उन्होंने अपने गांव के स्थित डाकघर में भी संपर्क स्थापित करने का प्रयत्न किया था। वहाँ के डाक मास्टर ने उन्हें बताया कि इस तरह का उन्हें कोई भी पत्र प्राप्त नहीं हुआ है। रजिस्ट्री पत्र की जो रसीद का नंबर है, चूँकि ऐसे पत्र हैं उनमें कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर होती हैं, चाहे आपने शिकायत का नंबर हो, चाहे रसीद का नंबर हो, तो वो नंबर दो नोटिस है जो 20 अप्रैल 2020 को भेजा गया था। रसीद का जो फोटो स्टेट कॉपी है, यानी उसके साथ वो उन्होंने संलग्न कर दिया, वो अटैच कर दी है। अब वो प्रार्थना है उनसे कि संबंध में आवश्यक जांच पड़ताल करें और लिखने वाले को इस मामले के वास्तविक स्थिति से अवगत कराएं। तत्पश्चात आपका क्या आएगा? धन्यवाद, भवदीय क ख ग। चूँकि आपको पता है और आपको पहले भी बताया गया है कि आपको किसी भी प्रकार से अपना नाम नहीं लिखना है। अगर परीक्षा में आपको पता, नाम इत्यादि दिया गया है कि जैसे मैं राजेश, रोहिणी क्षेत्र में रहने वाला या वगैरह वगैरह, तो तब आपने उन्हीं चीज़ों को अपने पत्र में लिखना है, अन्यथा आपने कोई भी पत्र में अपना नाम नहीं लिखना है, ना ही विद्यालय का नाम लिखना होता है। अब मैं आपको रचनात्मक कार्य के अंतर्गत पत्र लिखने के लिए दूंगी, जिसे आप भली प्रकार से लिखेंगे। धन्यवाद।